Hey guys, what's up? Welcome back to the channel. Guys, finally update आ चुका है जो billing software के बारे में मैंने इतने सारे ट्यूटोरियल बनाया है और आप लोगों ने बहुत सारे इंस्टॉल भी किया था, free billing software था, सब कुछ इतना बढ़िया चल रहा था। अचानक उसका कुछ अपडेट आया और लाइसेंस मांगने लगे, कॉस्ट प्राइस चेंज नहीं हो रहा था, वगैरह वगैरह चीज़ आप लोगों ने फेस किया। बहुत सारे मेरे पास कमेंट्स आया, मैसेज आया और मैंने मैं भी सोच रहा था, मैं भी थोड़ा निराश हो गया था, भाई इतने सारे ट्यूटोरियल बना के रखे हैं और इतने इतना अच्छा फ्री में सॉफ्टवेयर आप लोगों को मिल रहा है वो, तो थोड़ा मुझे भी ख़राब लगा था, तो मैंने कुछ रिप्लाई दे नहीं पाया। तो फाइनली एक अपडेट आ चुका है और आप लोग जितने भी लोग फ्री में billing software यूज़ करना चाहते हो, वो भी वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट है, कॉस्ट प्राइस चेंज नहीं हो रहा था बीच में, ये जितने भी प्रॉब्लम है अभी भी आपका कॉस्ट प्राइस चेंज नहीं होएगा, उसका एक ऑप्शन है, उसे आपको हटाना होगा और जब इंस्टॉल करोगे ना उसको सही तरीके से इंस्टॉल करना होगा। कुछ चीज़ें बदल चुके हैं क्योंकि ये देखो डेवलपिंग प्रोसेस में है अभी भी, तो डेवलप होते जा रहे हैं और ये पहले से बहुत सही हो चुका है और पहले से बहुत बढ़िया हो चुका है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कंप्यूटर पे कैसे आपको इंस्टॉल करना है, क्या-क्या ऑप्शन आपको स्किप करना है और क्या-क्या नहीं करना है। तो आपको लाइसेंस मांगेगा नहीं, मांगेगा भी नहीं, जैसे पहले होता था वैसे ही चलेगा। तो चलिए मैं आपको कंप्यूटर पे दिखाता हूँ और आप थोड़ा देख लो।
तो सबसे पहले ये free billing software install करने के लिए आपको उसके ऑफिशियल Website में जाना है, जिसका नाम है एरोनियम डॉट कॉम। जैसे आप एंटर करोगे साइट पे, यहाँ पे डाउनलोड एरोनियम का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आप क्लिक करना और ये जो स्टैंड अलोन वर्जन है इसको आपको इंस्टॉल करना है, ये वाला फ्री है, ठीक है। स्टैंड अलोन वर्जन को आपको डाउनलोड करना है, यहाँ पे डाउनलोड ऑप्शन है, जैसे आप डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, इसको क्लिक करना है। अगर आपके पास विंडोज़ टेन है तो इस तरह की आ, वो मैसेज आ सकता है, तो आप मोर इन्फो पे जाना और रन एनीवे करना, बस। अब इसको इंस्टॉल करते टाइम पे थोड़ा बहुत आपको ध्यान रखना है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे ओके करना है, एक्सेप्ट, नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करना है। अब देखो यहाँ पे प्लगइन के अंदर ये बहुत सारे चेक बॉक्सेस हैं, यहाँ पे माई लोगो जैसे थर्टी डेज फ्री ट्रायल है, print section thirty days free trial है, email reporting thirty days free trial है। ये जितने भी फ्री ट्रायल्स वाला प्लगइन्स है, ये एक एक प्लगइन्स है, आ, मतलब मॉड्यूल्स हैं, तो आपको ये सारे अनचेक करना है। जितने फ्री वर्स फ्री प्लगइन्स है, name order, notes and stock control, ये तीन आपको रखना है और नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करो, नेक्स्ट करो, इंस्टॉल। <clears throat> इंस्टॉल देखा, इंस्टॉल हो गया, फिनिश करो तो आपके पास एरोनियम खुल के हाजिर है। अब इसको क्या करना है, ये देखो स्टार्ट करना है। यहाँ पे आपको एक ईमेल एड्रेस डालना होता है, जैसे कि मैं अपना ईमेल एड्रेस डाल रहा हूँ at the rate O U T L W K dot com और नेक्स्ट कर दिया। पासवर्ड यहाँ पे डाल दो, सॉरी ये सुमित पासवर्ड मैंने डाल दिया, पासवर्ड डाल दिया और नेक्स्ट कर दिया और इसको भी नेक्स्ट। अब देखो मेरे को एक बार भी लाइसेंस के लिए पूछा ही नहीं है और नेक्स्ट कर दिया, क्लोज एंड कंटिन्यू, हाजिर। अब इसको मैं थोड़ा लाइट कर देता हूँ, थोड़ा सा। ये मुझे ब्लैक मुझे इतना अच्छा नहीं लगता, डार्क लेआउट, लाइट लेआउट का, और जूम कर दिया 150 ताकि आप लोगों को सब कुछ दिखा पाऊँ। ये हो गया आपके पास खुल के आ चुका है। और अगर आप इसे रिस्टार्ट करोगे, एक चीज़ दिखाता हूँ, वो कॉस्ट प्राइस वाला भी मैं दिखा दूंगा। अभी रिस्टार्ट करता हूँ, अब देखो पासवर्ड डाला। ये जो पेज है इसे कैसे हटाना होता है आप लोगों को शायद पता है, अगर पता नहीं है तो मैं फिर भी दिखा देता हूँ। कैंसिल करो और सेटिंग पे जाओ और ऑर्डर एंड पेमेंट पे जाने के बाद यहाँ पे नीचे रिक्वेस्ट ऑर्डर नेम में ऑटोमेटिकली इसे आपको ऑफ रखना है। अगर ऑफ रखोगे, सेव करोगे, अब देखो मैं रिस्टार्ट करता हूँ, आपको वो स्क्रीन भी नहीं आएगा, सीधा आपके पास स्क्रीन आ जाएगा एरोनियम का। अब इस पे आप जब मैनेजमेंट पे जाओगे और प्रोडक्ट क्रिएट करोगे, न्यू प्रोडक्ट मैं क्रिएट कर रहा हूँ, हॉर्लिक्स 500 ग्राम जार, और बारकोड वगैरह जो है आप डाल देना। मैं घर पे हूँ तो ये दिखा नहीं पा रहा हूँ, मैंने शॉप पे जाके सारा टेस्टिंग कर लिया है ये वीडियो बनाने से पहले, और वहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉइस आता है, इसीलिए मैं घर पे वीडियो बना रहा हूँ। और यहाँ पे प्राइस एंड टैक्स देखो, कॉस्ट आप एडिट नहीं कर पा रहे हो, देख रहे हो, एडिट नहीं कर पा रहे हो, तो सेल प्राइस मैं बाद में डाल रहा हूँ। अभी स्टॉक कंट्रोल भी यहाँ पे ऑप्शन है, रीऑर्डर पॉइंट, प्रेफर क्वांटिटी, ये वगैरह भी आप डाल सकते हो। ये मॉड्यूल ऑटोमेटिकली आपके इस वर्जन के साथ एडेड है। और इसे सेव करते हैं। वो कॉस्ट प्राइस कहाँ पे आपको करना है, सेटिंग में जाना है और प्रोडक्ट सेटिंग में जाना है, और एनेबल मूविंग एवरेज प्राइस ये जो देख रहे हो इसे आपको डिसेबल रखना है। और जैसे ही सेव करोगे इसके बाद आप मैनेजमेंट में जाओ, प्रोडक्ट में जाओ, इसको ओपन करो, प्राइस एंड टैक्स में देखो कॉस्ट आप यहाँ पे डाल सकते हो। ये अगर मान लीजिए कि दो सौ बीस रुपये कॉस्ट है और मार्कअप आप रखना चाहते हो फाइव परसेंट, तो टू थर्टी वन में आप बेचो, तो इसे सेव कर दो। प्राइस चेंज अलाउड रख सकते हो। ये सारे मैंने बहुत सारे ट्यूटोरियल मैंने बना के रखे हैं, एरोनियम का पूरा प्लेलिस्ट है, वहाँ पे जाके आप कम से कम दस बीस तो मैंने ट्यूटोरियल बना के रखे हो रखे हैं, तो उसे आप देख सकते हो। सेव कर दो, हो गया। अभी अगर आप कुछ रिसर्च करो, आ गया। बिल जैसे करना था वैसा करना है। और ये पूरा फ्री है, बिल्कुल फ्री है, हमेशा के लिए फ्री है। और ये जो वर्जन है मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो वर्जन है इसका ये है one point three seven point one point one, ये वर्जन अभी आपको मिलेगा। कि मुझे भी बहुत ख़राब लग रहा था कि भाई ये क्या हो रहा है, फ्री था सॉफ्टवेयर, अचानक कैसे लाइसेंस मांग रहा था। तो इस तरह से आप, इस तरीके से आपको इंस्टॉल करना है, घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल फ्री है और फ्री रहेगा। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आज के लिए इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।